हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एकदम हॉट टॉपिक के बारे में। यस, मतलब कमेंट सेक्शन में भी आप लोगों को घमासान होते हुए देखने को मिल जाता है जब भी हम लोग इन टॉपिक के ऊपर यहाँ पे बात करते हैं। सो देखा गया दोस्तों, तो ये जो ब्रेकिंग न्यूज़ आप यहाँ पे कह सकते हो, जिन्होंने भी ये स्टेटमेंट दिया है, अपना प्रेडिक्शन यहाँ पे सामने यहाँ पे रखा हुआ है। उसके बाद बाजार में भी इस चीज़ की बहुत ज़्यादा चर्चा हम लोग को होती हुई देखने को मिली। एंड इनफैक्ट जैसे जैसे आने वाले समय में आप सभी लोगों को पता ही है कि लोकसभा का इलेक्शन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एक साल भी नहीं बचा है अभी, ठीक है, कुछ चंद महीने ही यहाँ पे बाकी है। तो इस प्रकार के बहुत सारे बयान, बहुत सारे अलग-अलग एनालिस्ट अपनी अपनी राय, अपनी अपनी फोरकास्टिंग बाजार में भी रखने की कोशिश यहाँ पे करने वाले हैं। एंड इसी चीज़ के चलते दोस्तों हम लोग को एक ऐसी ही चीज़ फिलहाल तो सामने प्रेडिक्शन के माध्यम से आते हुए देखने को मिले। और ये प्रेडिक्शन किसने किया है, अगर आप थंबनेल देखकर ये सोच रहे हो कि ये मैंने बोला है, अरे नहीं, मैंने नहीं बोला है। तो इन व्यक्ति ने ये बात यहाँ पे बोली है, इनका ये प्रेडिक्शन हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले ये व्यक्ति है कौन? तो दोस्तों ये व्यक्ति और कोई नहीं, ये है क्रिस्टोफर वुड, एक फाइनेंशियल एनालिस्ट है जिसको शॉर्ट फॉर्म में CHRIS Wood के नाम से यहाँ पे जाने वो जाते हैं। सो CHRIS Wood की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो ये एग्जैक्टली है कौन? तो जेफरीज तो आपको पता ही है, ठीक है, तो जेफरीज बहुत सारी जगह पे काम करता है। तो उनमें अगर देखा गया तो ग्लोबल लेवल पे जो इक्विटी स्ट्रेटेजीज रहती है ना, उसके हेड है ये। तो डेफिनेटली CHRIS Wood की बातें क्या क्या रहती है उसके ऊपर पूरे दुनिया भर के बाजार का भी अच्छा खासा फोकस यहाँ पे रहता है। एंड CHRIS Wood की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो उन्होंने कुछ प्रेडिक्शंस यहाँ पे किए हैं, उन्होंने कुछ बातें अपनी सामने यहाँ पे रखी हुई है जो कि मैं आपके सामने यहाँ पे पेश करना चाहूँगा। मानना है नहीं मानना है वो तो हर किसी का इंडिविजुअल चॉइस अपनी अपनी। सो आप देख सकते हो CHRIS Wood ने यहाँ पे क्या बोला है कि Indian market could see 25% correction if BJP lose in 2024, मतलब इलेक्शन की यहाँ पे बात हो रही है। सेकेंड टाइम मैं रिपीट करना चाहूँगा, ये जो बयान दिया है वो मेरी तरफ से नहीं है, ये CHRIS Wood ने अपनी एनालिस्ट के हिसाब से, एनालिसिस के हिसाब से ये पॉइंट आपके सामने रखा है। उन्होंने क्या बोला है कि अगर BJP, अभी जो ये इलेक्शन हम लोग को देखने को मिल जाता है कौन सा, लोकसभा का, तो वहाँ पे क्या रहता है वो एनडीए यूपीए रहता है। अभी इस वक्त क्या है, एनडीए वर्सेस इंडिया है, ठीक है। बट बेसिकली अगर देखा गया तो उनमें बड़ी पार्टीज कौन सी है, वही BJP एंड कांग्रेस हम लोग को देखने को मिल जाती है। सो उन्होंने यही बोला है कि अगर BJP 2024 का इलेक्शन हार जाती है तो मार्केट में, हमारे भारत के बाजार में 25% तक गिरावट आ सकती है करके, ये उन्होंने ऐसी बात यहाँ पे बोली है। क्या इतना ही बोला है? नहीं, और भी अलग-अलग बातें उन्होंने बोल के रखी हुई है। तो चलिए सारी चीज़ों को अभी हम लोग यहाँ पे कवर कर लेते हैं। तो अभी ये जो BFSI का जो समिट यहाँ पे चल रहा था, ठीक है, तभी उन्होंने ये बात यहाँ पे बोली है कि अगर BJP वापस रिटर्न नहीं आती है पावर में तो इसका परिणाम इंडियन मार्केट के ऊपर बहुत बुरी तरीके से यहाँ पे पड़ सकते हैं। ये मतलब इंडियन मार्केट देखा गया ना दोस्तों तो CHRIS Wood के रडार पे हमेशा रहता है, क्योंकि अगर देखा गया तो जो इंडिया की जो ग्रोथ स्टोरी है, ठीक है, तो उसके ऊपर CHRIS Wood बहुत बुलिश है। उन्होंने बहुत बार एज अ इमर्जिंग मार्केट में पूरी दुनिया में एक ही बात यहाँ पे बोली है कि आने वाले नेक्स्ट डिकेड्स तक इमर्जिंग मार्केट में अगर कोई बेस्ट मार्केट है ग्रोथ स्टोरी के हिसाब से, वो केवल और केवल सिर्फ भारतीय मार्केट ही है। और भारतीय मार्केट में अगर आप लंबी अवधि के लिए निवेश करोगे तो आपको अच्छे खासे रिटर्न्स मिलेंगे। ये उन्होंने वर्ल्ड में जो अलग-अलग बड़े ग्लोबल लेवल के इन्वेस्टर देखने को मिल जाते हैं, उन्होंने पॉइंट यहाँ पे बोला है। बट ऑब्वियसली जब उनको ये भी पूछा जाता है कि हर बाजार में रिवॉर्ड है तो रिस्क भी रहेगा, तो उन्होंने यही कहा कि सबसे बड़ा बिगेस्ट रिस्क अगर इंडियन मार्केट में अगर आप निवेश करने का सोच रहे हो तो वो वही है कि वहाँ पे इलेक्शन हम लोग को होते हुए देखने को मिलेगा, एंड अगर वहाँ पे BJP चुनकर अगर नहीं आई तो 25% का करेक्शन यहाँ पे देखने को आप लोगों को यहाँ पे मिल सकता है। तो ये पॉइंट उन्होंने सामने यहाँ पे रखा हुआ है। सो बार बार जैसे उन्होंने यही कहा है कि एटलीस्ट अगर हम लोग यहाँ पे एशिया की भी बात करें तो इंडिया की तो ग्रोथ स्टोरी यहाँ पे अच्छी रहेगी रहेगी, ठीक है, दुनिया में ही रहने वाली है, बट स्पेसिफिकली एशिया में भी देखा गया, मतलब उन्होंने ये भी इनडायरेक्टली बोल दिया कि भाई चाइना की भी जो ग्रोथ स्टोरी है, चाइना भी कितना ग्रो हो रहा है, 2-3 परसेंट, तीन परसेंट चलो, और हमारा ग्रोथ की अगर बात करें छः परसेंट छोड़िए, चलो पाँच साढ़े पाँच भी पकड़ लीजिए, तो देखा गया तो कई समय तक हम बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करने वाली है। तो साढ़े पाँच भी मैंने बहुत कम बोल दिया है, आने वाले समय में छः साढ़े छः सात तक भी हमारी ग्रोथ रह सकती है, मतलब डबल देन चाइना। तो इसलिए उन्होंने ये कहा है कि पूरे दुनिया के साथ साथ एशिया में भी स्पेसिफिकली उन्होंने ऐसा क्यों हाईलाइट किया है, यस, क्योंकि बहुत सारे लोग चाइना एंड जापान में निवेश करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं। ये ग्लोबल जो निवेशक जो रहते हैं, बड़े इन्वेस्टर, फॉरेन इन्वेस्टर, उनमें ये बात हम लोग को चलते हुए देखने को मिल जाती है। तो उन्होंने कहा है कि कितना भी हो बट इंडिया की जो ग्रोथ स्टोरी है वो बहुत ही कमाल की हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। तो इंडिया के ऊपर ही आप ज़्यादा फोकस यहाँ पे रख सकते हो। हाँ, अगर देखा गया शॉर्ट टर्म के हिसाब से इंडियन मार्केट में थोड़ा सा मिक्स सिग्नल देखने को यहाँ पे मिल सकता है, जियोपॉलिटिकली अनसर्टेनिटीज है उसका भी परिणाम ज़रूर यहाँ पे पड़ेगा। रेट हाइक की अगर हम लोग बात करें ये तो चलता रहता है, ठीक है, ये बाकी इन्वेस्टर को बोल रहे थे कि अगर इंडियन मार्केट में अगर देखा गया तो इलेक्शन तो है ही, अपार्ट फ्रॉम दैट कि ये जियोपॉलिटिकल चीज़ें और रेट हाइक जैसी चीज़ें थोड़ा बहुत यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आपको मिक्स सिग्नल दे सकते हैं, मतलब क्या है, थोड़ी तेज़ी मंदी तेज़ी मंदी ये चलता रहेगा, बट इसके चलते कोई ज़्यादा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो CHRIS Wood ने एग्जैक्टली यहाँ पे क्या बोला है कि अभी का जो इलेक्शन है ना, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो कि 2004 का जो इलेक्शन हुआ था ना, 2004 का, ठीक है, उसमें जो इलेक्शन के जो रिजल्ट यहाँ पे आए थे ना, वैसा अगर यहाँ पे हो जाता है, if there was a repeat of what happened with the surprise election in 2004, then I would expect 25% correction.
in Indian market. तो आप सोचोगे कि 2004 के इलेक्शन में ऐसा क्या सरप्राइज इलेक्शन यहाँ पे हुआ था, एंड अगर वो दौरा वापस अगर रिपीट हो जाता है तो मतलब एग्जैक्टली क्या हुआ था 2004 में, तो चलिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो ये देखिए 2004 के अगर हम लोग जनरल इलेक्शन की बात करें, लोकसभा के इलेक्शन की अगर हम लोग यहाँ पे सारी चीज़ों की अगर बात करें तो देखिए मैं कोई पॉलिटिकली चीज़ें जाना नहीं चाहूँगा, ये सारा हम एजुकेशनल पर्पस से रिलेटेड बात करें तो अलग-अलग ओपिनियन पोल भी देखने को मिल जाते हैं। तो वही चीज़ें चलती है एनडीए वर्सेस यूपीए, तो ये चल रहा था। तो 2002 में बात करें, 3 में बात करें, अगस्त में बात करें, जनवरी में बात करें, जो भी ओपिनियन पोल निकल कर आ रहे थे वो एनडीए के साइड ही आ रहे थे। आप देख सकते हो कि बहुत अच्छी तरीके से एनडीए यहाँ पे आगे रहेगा करके। देन अगर हम लोग बात करें एग्जिट पोल भी आ जाते हैं, आप सभी लोगों को पता ही है। एंड एग्जिट पोल की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप देख सकते हैं एनडीए एंड यूपीए से रिलेटेड अलग-अलग सर्वेज यहाँ पे चलते रहते हैं, ठीक है। तो हर सर्वे में एक ही एग्जिट पोल में एक ही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही थी कि एनडीए, एनडीए, यहाँ पे भी एनडीए, यहाँ पे भी एनडीए और यहाँ पे भी एनडीए। मतलब 2004 का जो चुनाव था तो वहाँ पे मतलब आप बोल सकते हैं 99% ये सर्टन ही था कि अटल जी की ही सरकार यहाँ पे चुनकर आएगी करके। बट जब एक्चुअल रिजल्ट यहाँ पे सामने आए, जो कि आप नीचे देख सकते हो, तो एनडीए को 181 यहाँ पे सीट्स यहाँ पे मिली एंड यूपीए की बात करें तो 218 यहाँ पे आ गए एंड बाकी भी रहते हैं, बट येस जो अनुमान यहाँ पे था मेजोरिटीली हम लोग को यही देखने को मिल जाते हैं। तो जितने भी अनुमान थे, जितने भी पोल्स थे, जो भी कल्पना यहाँ पे की गई थी उसका मतलब फुल बोलते हैं ना 180 डिग्री फ्लिप हम लोग को जो देखने को मिल जाता है, वैसा फ्लिप यहाँ पे देखने को मिला। एंड इसी चीज़ के चलते मतलब सोचा भी नहीं था किसी ने कि 2004 में ऐसा कुछ होगा करके, सबको लगा था कि अटल जी की सरकार बनेगी, बट नहीं, वहाँ पे हम लोगों को जो अपोजिशंस थे वो पावर में आते हुए देखने को मिले। एंड आप देख सकते हैं सेंसेक्स की बात करें 17% हम लोग को सेंसेक्स गिरते हुए देखने को मिला सिंगल ट्रेडिंग सेशन में। तो CHRIS Wood की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने भी अपने बयान में आप देख सकते हो, उन्होंने यहाँ पे वापस में पीछे आना चाहूँगा, उन्होंने क्या बोला है कि अगर यहाँ पे देखा गया 2004 में जैसे हुआ था एकदम सरप्राइज, हर कोई एक मान के चलता है कि भाई यही जीत के आएंगे, हर किसी का अपना अपना अनुमान होता है कि यही जीत के आएंगे, कोई चिंता की बात नहीं। बट 2004 में जैसा सरप्राइज मिला, अगर ऐसा सरप्राइज अगर इस वक्त यहाँ पे हो जाता है, ठीक है, तो डेफिनेटली मार्केट 25% तक करेक्ट यहाँ पे हो सकता है। ये CHRIS Wood ने अपना अनुमान यहाँ पे बाजार के सामने, जो बाकी उनके जो निवेशक होते हैं उनके सामने उन्होंने यहाँ पे रखा हुआ है। तो क्या इसका अर्थ ये है कि बाजार ही तबाह हो जाएगा, सब कुछ ही खत्म हो जाएगा? चलो ऐसा अगर हो भी जाता है तो, तो ऐसा नहीं है। CHRIS Wood ने आगे भी यहाँ पे बोला है कि करेक्शन तो यहाँ पे हो जाता है, बट उसी के साथ साथ मार्केट बहुत शार्पली यहाँ पे क्या करेगा, रिबाउंड भी करेगा, क्योंकि दुनिया भर में जितने भी बड़े प्लेयर्स हैं सबको पता है कि इंडियन मार्केट की जो ग्रोथ रहने वाली है आने वाले समय में वो कमाल की रहने वाली है, ठीक है। ये सरकारें आती रहती है, सरकारें जाती रहती है, सब कुछ होता रहता है, ठीक है। ऐसा कभी नहीं होगा कि सब कुछ मतलब एक पार्टी मतलब सब कुछ होता है करके। तो यहाँ पे हम लोग को शार्पली रिकवरी भी देखने को मिलेगी।
ये भी पॉइंट उन्होंने यहाँ पे बता के रखा हुआ है। बट डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि उन्होंने सीधा सीधा यहाँ पे नाम लेकर यहाँ पे बोल दिया कि BJP अगर पावर में नहीं आई तो 25% का करेक्शन वो अपने साइड से एक्सपेक्ट करते हैं, ये पॉइंट उन्होंने यहाँ पे बोला है। सेम इसी प्रकार का एक अनुमान जेपी मॉर्गन ने भी किया था, ठीक है। जेपी मॉर्गन ने एग्जैक्टली नाम तो नहीं लिया था, बट उन्होंने ये कहा था कि इलेक्शन के रिजल्ट के बाद मार्केट में, मतलब सेंसेक्स की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, मार्केट का कैसा होता है, अपना एक अनुमान होता है। मैं अगेन कह रहा हूँ, एक इंडिविजुअल का अनुमान अपना अलग हो सकता है कि ये पार्टी आनी चाहिए, वो आनी चाहिए, बट एक मार्केट का ब्रॉड एक व्यू रहता है कि ये जीत कर आने चाहिए करके एंड मेजोरिटी के साथ आने चाहिए करके, ठीक है। अगर वैसा हुआ तो ज़्यादा नहीं, केवल पाँच परसेंट का ही तेज़ी देखने को मिलेगा, बट वैसा नहीं हुआ तो माइनस फोर्टी परसेंट तक गिरावट हो सकती है पोटेंशियली गिरावट की स्विंग की यहाँ पे वो बात करें तो ये भी जेपी मॉर्गन ने यहाँ पे कहा था। तो ये मतलब हम कह सकते हैं दोस्तों, ये जो आने वाला जो यहाँ पे समय रहने वाला है इलेक्शन का, इसलिए मैंने कहा कि ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग यहाँ पे रहने वाले, बहुत कुछ चीज़ें आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे सीखने को मिलेगी ही मिलेगी। सो NIFTY फिफ्टी की बात करें, देखिए हमारा जो परफॉर्मेंस है वो तो चलता रहेगा। अगर मैं इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो ये देखिए 2004 में भी बाजार ज़बरदस्त गिरा था, ठीक है। वो तो उसके आगे भी मतलब 20% से भी ज़्यादा हम लोग को आगे ऑलमोस्ट गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी, बट वो कोई दी एंड नहीं होता है। हाँ, वो एक डिस्टर्बेंस ज़रूर देखने को मिल जाता है, बट बाद में रिकवरी आ जाती है। फिर उसके बाद 2008 हुआ, क्या बाज़ार ख़त्म हुआ, 2020 हुआ, ऐसा चलता रहता है। बट हमारी जो स्टोरी है ग्रोथ की वो भी यहाँ पे निरंतर चलती रहेगी। सो डेफिनेटली ये जो बात थी CHRIS Wood ने यहाँ पे सामने रखी हुई है, तो इस चीज़ के चलते जैसे मैंने कहा ये अभी आने वाले समय में जैसे जैसे हम लोग इलेक्शन के करीब डे बाय डे एक एक दिन यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, जैसे जैसे हम लोग नज़दीक पहुँचते जाएंगे और भी ऐसे अलग अलग हम लोग को एग्जिट पोल आते हुए देखने को मिलेंगे। मैं फाइनेंस के दुनिया के एग्जिट पोल की यहाँ पे बात कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी जगह पे जो चलता रहता है वो टाइम पास रहता है, आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा। जो मेजर एग्जिट पोल रहते हैं वो फाइनेंस वर्ल्ड में हम लोग को इकोनॉमिक्स के हिसाब से देखने को मिल जाते हैं, वो बहुत ही अ, मतलब इंपॉर्टेंट होता है एंड बाजार उसी को थोड़ा ज़्यादा प्रेफरेंस यहाँ पे देता है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें भी हम लोग को देखने को मिलने वाली है। और भी अलग-अलग जो एनालिस्ट होते हैं वो भी हम लोग को अपनी अपनी राय ऐसे सामने यहाँ पे रखते हुए देखने को मिलेंगे। तो ये एक बहुत ही मज़ेदार पैटर्न हम लोग को अभी आने वाले समय में देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो देख लेते हैं आने वाले समय में यहाँ पे क्या होता है। आप भी चाहो तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में रख सकते हो, आपको क्या लगता है कि कौन आएगा, कितने वोट से आएगा, मेजोरिटी में आएगा या नहीं आएगा, उस हिसाब से बाजार के ऊपर क्या परिणाम पड़ सकता है। तो आप चाहो तो अपनी राय भी कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।